हेलो दोस्तों मैं अनुपमकर और आज मैं आपके लिएक नया वीडियो लेकर आया हूँ जो की है दूद से छेना कैसे बनता है जो दूद है उससे जो छेना बनेगा वो कैसे बनता है इसमें आपको सिफ दो ही चीजों की जरोत पड़ती है पहला तो है दूद और दूसरा है निम्बू इसका जो प्रोसेस है यह कैसे बनेगा चलिए आपको दिखाते हैं तो जो छेना बनाने के लिए दूद चाहिए हो लोला चुके हैं सबसे पहले तो हम लोग इसे दूद को गरम करेंगे चूले में गरम करने के बाद जो है आगे के जो प्रोसेस है आपको दिखाएंगे अभी पूर आगे जला चुके हैं कडाई डालेंगे इस पर कडाई बेठाया जा रहा है इसके उपर दूद डाला जाए गरम करने के लिए अभी जो है दूद को छाना जा रहा है इस कडाई पर और अभी इसको करीबन पांस से दस मिनट इसको गरम करने के लिए हम लोग छोड़ देंगे और उसके बात जो आगे का प्रोसेस अब को दिखाएंगे इस पर जो एनिंगू दिया जा रहा है जो दूद है यह पट जाएगी और यह दूद जो गरम हो चुकी है पांस से साथ मिनिट हो चुकी है और थोड़ा निंबू काता जा रहा है उसके दिया जाएगा करीबन दस से पंद्रा मिनिट हो चुकी है और आप देख सकते उपर उसका जो परत है वह उट सुका है जो जिससे चेना बनेगा दूद का और अभी उतारा जाएगा और उतारने का बाद इसको ठंडा किया जाएगा करीबन पांस से पांस मिनिट इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे इसके बात जो आए आगे क्या होग़ आपको दिखाएंगे तो अभी हम लोग इसको ठंदा करने के लिए छोड़ देते हैं उसके बाद जो आपको आगे दिखाते हैं और इस दूद को उतारने के बाद ठंदा करने के लिए करीबन हम लोग क्योंकि यह ज्यादा दूद है एक किलो है करीबन इसको अभी हम लोग करीबन दस मिनट तक ठंदा करने के लिए रखेंगे ठंदा होने के बाद जो है आगे क्या होता है आगे का जो प्रोसेस आपको दिखाएंगे कर चूकी है पूरी तरीके से कमसे कम और 15 मिन इसको छंडर कने में लगा और आप देख सकते हूपर का जो भाग है वह पर आ चूका है चेना है दूद का और जो वह पुछी तरीके से बंढ चुकी है और इसको अभी जो है isas każ पानी है इसको अभी निकालेंगे अर चेना गज भी है वी है, बाइ टोुछेन जगाओ work गल्विछफ लिए है काट सब्हें है गल्विए है काटी लिए लिए है बाइए है लिए के लिए है और यह हमारा जो छेना है वो तैयार हो चुकी है पूरी तरीके से इसको आप इसे विखा सकते हैं या बहुत कुछ में मिलावट करके भी खाने के चीजों में इसमें अब देख सकते हैं यह करीबन आपको 30-40 मिनित लगती है बनने में पूरी तरीके से और यह छेना तयार है हम पाल कि छाए किया प्रहए जाए करें में लाए क्हाके में यह करें।